नमस्कार दोस्तों, मैं KM Gupta आप सभी व्यूअर्स का अपने इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आयोजित की जाने वाली स्टेनोग्राफर परीक्षा के बारे में चर्चा करेंगे। और आज के हमारे इस वीडियो का मोटिव है कि कैसे इस परीक्षा के इंग्लिश सेक्शन में आप मैक्सिमम स्कोर करें, इस पे आज मैं डिटेल में आपके साथ चर्चा करूंगा। दोस्तों, वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आपने अगर ये चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अगर आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें और जितना हो सके आप इसे शेयर करें, जिससे कि आप अपने कंपेनियन फ्रेंड्स को ये नॉलेज शेयर कर सकें। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा अभी नोटिफाई की गई एक वैकेंसी जिसका नाम है स्टेनोग्राफर एग्ज़ाम। इस परीक्षा को आगे समय में आयोजित किया जाएगा और इस परीक्षा का एक सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है इंग्लिश। और इस रिटन एग्ज़ाम में जब हम बैठेंगे तो इंग्लिश का सबसे बड़ा रोल होने वाला है। अब इस चीज़ को ज़्यादातर स्टूडेंट कैसे लापरवाही में लेते हैं और अपना रिटन एग्ज़ाम ख़राब कर लेते हैं, इस बिंदु पर मैं आपका ध्यान आकर्षित करता हूँ। मैक्सिमम जहाँ तक मेरा मानना है या ज़्यादातर जब स्टूडेंट मेरे इन्फ्लुएंस में आते हैं तो मैंने देखा है कि वो लोग जब भी स्टेनोग्राफर परीक्षा के बारे में जानते हैं तो सबसे पहले वो स्टेनो सीखना शुरू कर देते हैं और मेहनत करके एक बहुत अच्छी स्पीड अचीव कर लेते हैं। उनके सामने ये टारगेट होता है कि हमें बनना है। अब बनेंगे तब जब इसके लिए कोई परीक्षा उनके सामने होगी। जनरली इसके लिए दो परीक्षाएं उनको सामने दिखती हैं, एक तो कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षा और एक होता है एसएससी एग्ज़ाम। एसएससी एग्ज़ाम हर साल होता है जिसमें स्टेनो की वैकेंसी सी और डी ग्रेड के लिए निकलती है। यहाँ पे ज़्यादातर स्टूडेंट एक गलती करते हैं, वो रिटन एग्ज़ाम को हल्के में ले लेते हैं। उनका स्टेनो स्पीड बहुत अच्छा होता है, परंतु रिटन एग्ज़ाम में खासकर इंग्लिश को वो बहुत हल्के में लेते हैं, जिसके कारण जब वो रिटन एग्ज़ाम देते हैं तो उनका रिटन में ही सिलेक्शन नहीं होता और वो निराशा में आ जाते हैं। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए अपने ओवर कॉन्फिडेंस को त्यागें, क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो रिटन एग्ज़ाम के बारे में तब सोचते हैं जब वो एग्ज़ाम देने की स्थिति में होते हैं और कुछ ही मंथ में वो सोचते हैं हम अच्छी तैयारी करके ये एग्ज़ाम निकाल लेंगे। नहीं, आज ऐसा नहीं है। मैं इसका एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ। आजकल कई ऐसे कैंडिडेट होते हैं जिनका स्टेनोग्राफर एग्ज़ाम से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, परंतु वो सिर्फ रिटन एग्ज़ाम में अपनी स्किल जांचने के लिए, सपोज करिए एसएससी में कोई सीजीएल की तैयारी कर रहा है तो वो कर्मचारी चयन बोर्ड की परीक्षा में भी फॉर्म फिलअप कर देगा और एसएससी में भी कर देगा और वो आपके रिटन के टेस्ट को ख़राब कर देगा, क्योंकि उनका रिटन का लेवल आपसे ऊपर होता है और आप अपने आप को अंडर एस्टिमेट करके बैठे हैं कि हम ऐसा कर सकते हैं, बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। तो रिटन एग्ज़ाम को आप मान लीजिए आपके लिए सबसे बड़ी बाधा है और ये आपके लिए सबसे बड़ी निराशा लेके आ सकता है।
इसमें हाल फिलहाल में ही मैं ऐसे, ऐसे कई स्टूडेंट से मिला हूँ जिन्होंने मुझे बताया है कि चार चार पाँच पाँच बार हम इस परीक्षा में रिटन एग्ज़ाम में रह चुके हैं, जबकि हमारी स्पीड स्टेनो में बहुत अच्छी है। तो ये चीज़ें जब हम सुनते हैं तो हमें बहुत दुख होता है। ये घटना आपके साथ ना हो, आपका एक ही बार में सिलेक्शन हो जाए तो रिटन एग्ज़ाम को बहुत अच्छी तरीके से दिमाग में सेट कर लीजिए। मैं यहाँ पे एक एग्ज़ाम्पल और देना चाहूँगा कि जैसे अभी कर्मचारी चयन बोर्ड ने दो परीक्षाएँ के लिए एडवर्टाइजमेंट रिलीज किया है। सबसे पहले एलडीसी के लिए किया, उसके बाद स्टेनोग्राफर एग्ज़ाम के लिए किया। आने वाले समय में एसएससी भी इसके लिए एग्ज़ाम कंडक्ट करेगी। तो इन तीनों एग्ज़ाम को अगर मैं पैरेलली कंपेयर करूँ तो स्टेनोग्राफर एग्ज़ाम का सिलेबस, उससे बढ़ता हुआ फिर एलडीसी का सिलेबस और अंत में एसएससी, मतलब ये तीनों सक्सेसिवली बढ़ते हुए हैं। तो ऐसी स्थिति में कई बच्चे अभी जो मुझे बता रहे हैं कि साहब हमारा सिलेबस बहुत छोटा सा है, कुछ आठ दस पॉइंट है सिलेबस में, तो ये सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि कोई भी सिलेबस छोटा नहीं होता, उसका एरिया बहुत वाइड होता है। कई बार एक छोटा पॉइंट लिखा होता है, उसके पीछे चार चैप्टर छुपे होते हैं, ये आपको नहीं पता होता है, ये सिर्फ एक टीचर ही आपको, वो भी एक अच्छा टीचर ही बता सकता है। हम हमारी Offline Classes में जिनके बैच जो बना रहे हैं हम इनसे एग्ज़ाम के लिए, हमारी Offline Classes कहाँ चलती हैं, कैसे उनकी व्यवस्था है, क्या कोर्सेज़ है हमारा, उसकी सारी जानकारी के लिए मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर दूंगा, उस पर आके आप ये जानकारी ले सकते हैं। इन क्लासेस में हम हमारे स्टूडेंट को हम यही कहते हैं अपने सिलेबस को वाइडली कवर करें, क्योंकि दोस्तों एक बहुत सिंपल सी कहावत है, जिसने समुद्र की गहराई नापी हुई है वो नदी को पार करने में कभी भी तकलीफ महसूस नहीं करेगा। आज आपका सिलेक्शन सिर्फ इसी बात से रुकेगा क्योंकि आपको एक भ्रम हो रखा है कि हमारा सिलेबस छोटा है। आपका सिलेबस छोटा नहीं है, वो बहुत वाइड है। डिपेंड करता है आपकी सोच क्या है। अगर आपकी सोच है कि मैं कुछ चार पांच चैप्टर पढ़ के ये एग्ज़ाम क्लियर कर लूँगा, तो आपको एक बार फिर और अगली वैकेंसी का इंतज़ार करना पड़ेगा। और ये आप अच्छी तरह जानते हैं कि ये वो वैकेंसीज हैं जो हमेशा नहीं आती हैं, कई बार तीन तीन चार चार साल तक इंतज़ार करना पड़ता है, तब ये वैकेंसी हमारे सामने आती है। ये कोई यूनिवर्सिटी या बोर्ड का एग्ज़ाम नहीं है जो हर साल होने वाला है। तो इसको बहुत लाइटली ना लें, इसको बहुत सीरियसली लें, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे मैंने देखा है कि रिटन एग्ज़ाम ही क्लियर नहीं कर पाते। जैसे मैं आपको बताऊं, क्रिकेट का वर्ल्ड कप ले लेते हैं। अब कुछ टीम, चार टीम उसमें सेमीफाइनल खेलती हैं और फाइनल में दो टीम पहुंचती है और अल्टीमेटली एक विनर होता है। आप सपोज करें बहुत अच्छे प्लेयर हैं, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, सेमीफाइनल में आप अपनी टीम के लिए खेल रहे हैं और आपकी टीम सेमीफाइनल में ही हार जाए तो आपको फाइनल दूर दूर तक खेलने का मौका नहीं मिलेगा। यही ज़्यादातर स्टूडेंट के साथ होता है। मेरा कहने का मतलब समझ गए होंगे। रिटन एग्ज़ाम में आप इंग्लिश को सबसे ज़्यादा महत्व देते हुए, क्योंकि आपका जो रिटन एग्ज़ाम है इसमें तीन चीज़ें हैं, जीके है, इसके अलावा हिंदी है और इंग्लिश है। इन तीनों में सबसे बड़ी दिक्कत जो फेस करता है स्टूडेंट वो है इंग्लिश। तो इसको कैसे अच्छा कर सकते हैं, इसके ऊपर मैं कुछ सिलेबस के पॉइंट आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ। जैसे आपका सिलेबस आठ दस बिंदुओं में बटा हुआ है, तो उनका मुख्य एरिया क्या है जहाँ से अच्छे नंबर आ सकते हैं।
जैसे एक चैप्टर ये है टेंस, इसके साथ सीक्वेंस ऑफ टेंस जुड़ा हुआ है। अब देखने पे ये ऐसा लगता है कोई छोटा सा पॉइंट है, पर इसको पढ़ने के लिए हमें कम से कम दो या तीन चैप्टर पढ़ने पड़ेंगे, कंडीशनल सेंटेंस पढ़ना पड़ेगा, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ना पड़ेगा, तब जाके ये पार्ट पूरा होगा। अब उसने तो लिख दिया, लिखने के बाद वो कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये तीन चैप्टर जो देख रहे हैं, tenses, sequence of tense, active and passive voice, direct indirect narration, ये आपका कोर एरिया है जिससे आपको मैक्सिमम नंबर मिलेंगे। इसके अलावा यूजेज ऑफ आर्टिकल और यूजेज ऑफ प्रपोजिशन को जोड़ लीजिए, दो चैप्टर ये भी अच्छा परफॉर्म करने के लिए काम आएंगे। डिटर्मिनर लिखने का मतलब आपको एडजेक्टिव अलग से तैयार करना पड़ेगा। इसके बाद है यूज ट्रांसलेशन ऑफ सेंटेंसेस, जो टेंसेस का ही पार्ट है। Then after synonym antonyms, ये वोकैब का पार्ट है, इसमें कुछ ऑफिशियल टर्म्स और आती हैं। इसके अलावा दो एक बिंदु और है जिसमें कंप्रिहेंशन है, पैसेज के बारे में जानकारी, और एक है लेटर राइटिंग। अब लेटर राइटिंग स्टेट गवर्नमेंट में क्यों पूछा जाता है, क्योंकि लेटर राइटिंग जनरली हम मानते हैं डिस्क्रिप्टिव का पार्ट होता है, और यहाँ नोट डाल के लिखा भी हुआ है आपके syllabus में कि लेटर के स्ट्रक्चर से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये कुछ एक बिंदु हैं जिनमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम मान लें। अब जैसे टेंस लिखने का मतलब बहुत बड़ा एरिया है, टेंस में आप क्वेश्चन टैग का भी क्वेश्चन जोड़ सकते हैं, डब्ल्यू एच वर्ड का भी जोड़ सकते हैं, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का भी जोड़ सकते हैं। तो ये दिखते हमें छोटे syllabus के पार्ट हैं, पर इनके पीछे छुपी हुई चीज़ बहुत बड़ी है और ये चीज़ें सामने वही ला सकता है जो एक स्किलफुल टीचर है। ये काम हम अपनी इन यूट्यूब वीडियोस के माध्यम से हमने आपको कमिट किया था कि जितना हमसे हो सकेगा हम आपको syllabus के पार्ट को धीरे-धीरे कुछ शॉर्ट मैक्सिमम वीडियोस तो हमारे पहले ही चैनल पे पड़े हुए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके उन्हें देख सकते हैं। कुछ एक पार्ट ऐसे हैं जो अभी तक हमने नहीं बनाए हैं, वो हम धीरे-धीरे आपको डिलीवर कर देंगे, जिससे आप अपनी तैयारी इस चैनल के माध्यम से भी कर सकते हैं। पर इसकी एक सीमा है, ये आप जानते हो। अगर आपको इसे डिटेल में करना है तो इसके लिए हमारी Offline Classes ज्वाइन कर सकते हैं, जिनके बारे में मैंने बताया, जिनके डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक शेयर करूंगा आपको। इसके अलावा हमारा एक ऐप भी है, उस ऐप की भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, जिस पे हम शीघ्र ही एक कोर्स लॉन्च करने जा रहे हैं जो स्टूडेंट रिमोट एरियाज़ में रहते हैं या हमारे Offline Classes में आने में असमर्थ हैं, वो उस ऐप पे जाके उस कोर्स को परचेज करके अपनी तैयारी को फर्निश कर सकते हैं। तो दोस्तों, मेरा मानना यही है कि रिटन एग्ज़ाम को कतई हल्के में ना लें, ये आपके लिए आपका जीवन और मरण का प्रश्न है, क्योंकि अगर इसमें रह गए तो फिर आप निराशा के समुंदर में डुबकी लगाते रहेंगे और अगली वैकेंसी का इंतज़ार करते रहेंगे, पता ना वो कब आए। तो इसलिए इस मौके को बिल्कुल ना गंवाएं, ये गोल्डन चांस है, वैकेंसी भी अच्छी है, अपना जी जान लगा दीजिए और इसमें मैं आपके साथ पूरे सहयोग से तैयार हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपके सामने लेके मैं हाजिर होऊंगा। Thank you very much.